गारडन इल इस समुद्र जिव की खासियत ये है कि ये इल समंदर के तल में छेट बना कर सौ से लेकर हजार इल्स के ग्रूप में रहती है भूक लगने पर ये एक साथ तल से बाहर आती है लेकिन अपने शेरेर का ज्यादातर बाग जमीन में ही चुबा कर रखती है अंडरग्राउंड बने रहने के लिए ये अपने शेरेर से म्यूकस निकालती है जो इनने पेड़ की जड़की तरह सते से जोड़े रखता है जब ये पाने के भाव से हिलती है तो ऐसा लगता है मानो गारडन में हावा के कारण घास हिल रही हो इसलिए इन्हे गार्डन इल कहते है अब तक की सबसे लंबी गार्डन इल चार फूर तक पाई गई है ये अपना छेत कभी नहीं छोड़ती और खत्रा लगने पर पूरी बाड़ी को जमीन के अंदर छुपा लेती है ऐसे ही अमेजिंग फैक्ट्स के लिए ट्रू एडिशन को सबस्क्राब जरूर करें